एक होते हैं अंधविश्वासी, फिर आते हैं महाअंधविश्वासी, यानी अंधविश्वासी के प्रो वर्जन, और तब आते हैं तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव। अंधविश्वास के मामले में ये दुनिया में किसी को भी टक्कर दे सकते हैं और इस मामले में तो इनके सामने दूर दूर तक कोई नहीं है। हालाँकि ऐसा हम नहीं कह रहे हैं, उन्होंने पिछले कुछ सालों में ऐसे कई अजीबो गरीब कारनामे ही किए हैं जो हमारी बातों को एकदम सही ठहराता है। और अब तो पीएम नरेंद्र मोदी ने भी मौका मिलते ही उनके अंधविश्वास को लेकर उन पर कड़ा प्रहार किया है। नमस्कार, आप देख रहे हैं टीएफआई, जो है देश का सबसे बड़ा ऑल्टरनेट न्यूज मीडिया पोर्टल, और मैं अवनीश तिवारी आपको बताऊँगा कि कैसे KCR के अंधविश्वास पर चोट करते हुए पीएम मोदी ने तेलंगाना में एक बड़ा दांव खेला है जो तेलंगाना को भगवामय कर देगा। तो अविलंब आरंभ करते हैं। KCR एक बेहद अंधविश्वासी व्यक्ति हैं। वह करोड़ों के घर सिर्फ इसलिए बदल देते हैं क्योंकि एक निश्चित कमरा वास्तुकला के अनुसार नहीं है। वह किसी अजीबोगरीब जादू की वजह से देश के प्रधानमंत्री से मिलने से भी बचते हैं। इस प्रकार जब पीएम नरेंद्र मोदी को मौका मिला तो उन्होंने टीआरएस प्रमुख को घेरने में कोई कसर नहीं छोड़ी। उन्होंने किसी भी तरह के अंधविश्वास से लड़ने के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की प्रशंसा करते हुए KCR को उनके अंधविश्वासी स्वभाव को लेकर खूब आलोचना की। कथित तौर पर PM Modi Indian School of Business के 20 साल पूरे होने का जश्न मनाने के लिए गुरुवार को हैदराबाद पहुँचे। जब पीएम राजधानी में थे तब किसी भी प्रोटोकॉल की परवाह न करते हुए सीएम KCR ने पूर्व प्रधानमंत्री एचडी देवगौड़ा और उनके बेटे और जेडीएस नेता एचडी कुमारस्वामी से उनके आवास पर मिलने के लिए बेंगलुरु जाने का एक विवेकपूर्ण निर्णय लिया। अफवाहें फैल रही थी कि KCR ने अपने अंधविश्वास के कारण पीएम मोदी को रिसीव नहीं किया या फिर बाद में उनसे मुलाकात भी नहीं की। पीएम मोदी ने इस मौके को हाथ से जाने नहीं दिया और टीआरएस नेता पर व्यंग करते हुए कहा, मैं तेलंगाना की इस भूमि से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी को बधाई देता हूं। किसी ने उनसे कहा था कि उन्हें एक जगह यानी नोएडा नहीं जाना चाहिए, लेकिन योगी ने कहा कि वे विज्ञान में विश्वास करते हैं और चले गए। आज वे फिर से मुख्यमंत्री बने हैं। हमें अंधविश्वास को बढ़ावा देने वाले लोगों से तेलंगाना की रक्षा करनी है। पीएम मोदी नोएडा जिंक्स का जिक्र कर रहे थे, जहाँ यूपी के पिछले सीएम चुनाव के समय निर्वाचन क्षेत्र का दौरा करने से बचते थे क्योंकि इससे उनकी सत्ता समाप्त हो गई थी। यह अंधविश्वास 80 के दशक के उत्तरार्ध में वापस आ गया था। यह सब जून 1988 से शुरू हुआ, जब उत्तर प्रदेश के तत्कालीन मुख्यमंत्री वीर बहादुर सिंह को नोएडा का दौरा करने के बाद सीएम की कुर्सी से हटने के लिए कहा गया। उनके उत्तराधिकारी एनडी तिवारी का भी यही हश्र हुआ और नोएडा का दौरा करने के बाद उन्होंने सत्ता खो दी थी। वर्ष 2002 में जब राजनाथ सिंह कुछ समय के लिए मुख्यमंत्री थे तो उन्होंने नोएडा और दिल्ली को जोड़ने वाले एक फ्लाईओवर का उद्घाटन किया, लेकिन इस अंधविश्वास के आगे झुकते हुए उन्होंने सुनिश्चित किया कि वह दिल्ली की सीमा के किनारे पर रहें, जिससे इस अंधविश्वास को और भी बल मिला। इस अंधविश्वास ने एक भूमिका निभाई कि तत्कालीन मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव ने वर्ष 2006 में इस क्षेत्र का दौरा करने से इनकार कर दिया था, जो उस समय निठारी में एक नाले में खोजे गए छोटे बच्चे की हड्डियों और खोपड़ी की खोज से परेशान थे। लेकिन उसके बाद बहुजन समाज पार्टी प्रमुख मायावती ने नोएडा अंधविश्वास को तोड़ दिया और अक्टूबर 2011 में दलित स्मारक स्थल का उद्घाटन करने के लिए नोएडा के लिए उड़ान भरी थी। लेकिन ध्यान देने वाली बात है कि अपनी नोएडा यात्रा के कुछ ही महीने बाद मायावती को सत्ता से बाहर कर दिया गया और अखिलेश यादव के नेतृत्व वाली समाजवादी पार्टी ने उत्तर प्रदेश में सरकार बनाई। उसके बाद अखिलेश यादव ने अपने पांच साल के कार्यकाल के दौरान मई 2013 में नोएडा में आयोजित एशियाई विकास बैंक शिखर सम्मेलन में भाग नहीं लिया, जहां तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह मुख्य अतिथि थे। उन्होंने एक सौ पैंसठ किलोमीटर लंबे यमुना एक्सप्रेसवे का उद्घाटन करने का विकल्प चुनकर नोएडा को फिर से मिस कर दिया। हालांकि योगी आदित्यनाथ इस हास्यात्मक मिथक के शिकार नहीं हुए। वर्ष 2017 में यूपी में सत्ता में आने के बाद से वह एक बार नहीं बल्कि कई बार नोएडा का दौरा कर चुके हैं। नोएडा मेट्रो और अन्य कई परियोजनाओं को शुरू करने से लेकर अन्य कई मौकों पर उन्होंने साहसपूर्वक नोएडा का दौरा किया और साथ ही यह भी सुनिश्चित किया कि शहर वर्तमान की तुलना में काफी बेहतर दिखे। 25 दिसंबर 2018 को योगी आदित्यनाथ ने प्रधानमंत्री मोदी के साथ दिल्ली मेट्रो की मजेंटा लाइन का उद्घाटन करने के लिए पहली बार नोएडा का दौरा किया था और इस प्रकार उन्होंने नोएडा जिंक्स के मिथक को ध्वस्त कर दिया। अब जहां तक KCR का सवाल है, ऐसा कहा जाता है कि तेलंगाना के मुख्यमंत्री अपनी अंधविश्वासी मान्यताओं को मानने के प्रति आसक्त हैं। 2 जून 2014 को जब KCR तेलंगाना के पहले मुख्यमंत्री बनने वाले थे, उन्होंने अपनी शपथ को एक निश्चित समय और निश्चित समयावधि तक सीमित कर दिया। वह शुभ मुहूर्त था दोपहर बारह बजकर सत्तावन मिनट। इसके पीछे भी एक बड़ा कारण था। दरअसल सभी संख्याओं का योग 15 होता है, जिसके अलग-अलग अंकों का योग 6 होता है। प्रचार के दौरान भी उन्हें वैसे नंबर प्लेट वाली गाड़ियों में जाता देखा गया जिनके अंकों का योग 6 आता हो। अपने नए घर में जाने के एक साल पहले KCR ने अयुत महाचंडी यज्ञ के समापन के दिन अपने फार्म हाउस पर एक यज्ञ में आयोजित किया था। रिपोर्ट्स में कहा गया कि समारोह के 5 दिनों में लगभग 150 रसोइयों ने 50,000 से अधिक लोगों के लिए भोजन तैयार किया। 5 दिवसीय समारोह में कथित तौर पर लगभग 7 करोड़ रुपए खर्च हुए। हालांकि उन्होंने दावा किया कि उन्होंने खर्चों का भुगतान में कुछ निजी प्रायोजकों को शामिल किया था। वहीं दूसरी ओर पीएम मोदी ने तेलंगाना में सीएम योगी की जमकर तारीफ की है, क्योंकि एक धार्मिक नेता होने के नाते योगी का लिंगायत समुदाय के कुछ शीर्ष नेताओं के साथ व्यक्तिगत संबंध है। योगी जिस नाथ संप्रदाय का प्रतिनिधित्व करते हैं, उसे हिंदू धर्म के भीतर एक सुधार आंदोलन के रूप में भी देखा जाता है। यह शैव धर्म का हिस्सा है जो जाति उत्पीड़न के खिलाफ काम करते हैं। भाजपा को उम्मीद है कि इस पृष्ठभूमि के साथ तेलंगाना में अन्य लोगों की अपेक्षा योगी ज्यादा असर दिखा पाएंगे। तेलंगाना राज्य में लिंगायत समुदाय की आबादी लगभग 15 लाख है। इस प्रकार यदि भाजपा को टीआरएस और KCR के चुनावी भाग्य में सेंध लगानी है तो लिंगायत समुदाय को भगवा पार्टी के पक्ष में जाना होगा। शायद यही वजह है कि पीएम मोदी ने राज्य के सीएम पर निशाना साधते हुए खुलेआम योगी आदित्यनाथ की प्रशंसा की। विधानसभा चुनाव अगले साल के अंत में होने हैं और पीएम मोदी ने पहले से ही पिच तैयार करना शुरू कर दिया है।